हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है आप सब लोगों का Gopi Archana vlogs में। दोस्तों हाय करिए सभी लोग, हाय दोस्तों। और दोस्तों देखिए उधर अर्चना फुलौना ली है और खा रही है खाना। और इधर दूध वाला डिब्बा धोया जा रहा है दोस्तों। तो पहले दूध निकाल लेते हैं दोस्तों, उसके बाद से चलेंगे बाजार। और दोस्तों अभी नंदू को खोलेंगे इधर। और देखिए नंदू को खोल दिया है, दौड़ के गया है। और देखिए दोस्तों नंदू हमारा आकर के पीने लगा है इधर। अभी रस्सी लगाएंगे। और अर्चना उधर खा रही है, मोबाइल कौन पकड़ेगा। तो दोस्तों अभी रस्सी लगा लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखाएंगे। और देखिए दोस्तों हमारी गाय पहना गई है और इसका दूध निकालना चालू कर रहे हैं दोस्तों। इधर दिखाओ अर्चना, बाट जो है चिकना रहता है एकदम बढ़िया। और दोस्तों देखिए इधर घर गोई घर गोई एकदम दूह रहे हैं। इधर दिखाओ अर्चना, बाल्टी में लाओ। देखिए दोस्तों अभी निकाल रहे हैं दूध। और दोस्तों दूध हमारा गाय का बढ़ चुका है, क्योंकि अब खिला रहे हैं, तबीयत इसका सही हो गया है। और पीछे चलो, देखिए हट रही है, और दूर जाओ ना थोड़ा। और दोस्तों अभी तबीयत इसका ठीक हो गया है तो और रास्ते पे ही दूध निकालना पड़ता है। और दोस्तों देखिए हमारा दूध निकाला हुआ हो गया है और पूरा एक बाल्टी फुल दूध निकाले हैं दोस्तों। हमारी गाय का जब तबीयत खराब था तो बहुत कम हो गया था, अभी आठ दिन दस दिन हो गया। क्या दे रहे हैं आप लोग देख लीजिए कि इतना दूध दे रही है। देख लीजिए हमारा दूध निकाला हुआ हो गया है दोस्तों। अब पूरा एक बाल्टी दूध निकाले हैं, आप लोग देख सकते हैं। देखिए उधर गिरने लगा, इतना दूध दे रही है कि फिर गिरने लगा, बाल्टी भर जाता है। और दोस्तों देखिए इधर नंदू को खोलेंगे, नंदू अपना दूध आकर के पिएगा। इधर हमारा डब्बा धोया हुआ हो रहा है, देखिए अर्चना की मम्मी धो रही हैं। ये दोस्तों इधर नंदू को खोल दिए हैं, ये अपना हिस्सा दूध पी रहा है। अब पी लेगा तो इसको बांध देंगे और फिर लेकर के दूध चलेंगे बाजार। तो दोस्तों इस दूध को लेकर चलते हैं हम लोग तालाब घर में, क्योंकि अब अब हम लोग उधरे रह रहे हैं आज कई दिनों से, अब हरदम उधरे रहना है दोस्तों। दूध पी लेने देते हैं, उसके बाद बांध लेंगे, फिर चलेंगे उधर तालाब घर में। देखिए इधर इधर दिखा दीजिए बाल्टी। देखिए दोस्तों पूरा एक बाल्टी फुल निकाले हैं। अब बहुत से भैया लोग कमेंट करते हैं कि पानी डाल देता है, तो उसका भी वीडियो हम बनाएंगे, पूरा फुल वीडियो बनाएंगे एक दिन, और चार पांच लोगों के साथ बनाएंगे, जो अगल बगल के लोग हैं उनको खड़ा करके दूध निकालेंगे, तब उनको विश्वास होगा कि हाँ दूध देती है हमारी गाय। खिलाएंगे नहीं तो देगी क्या।
जेब में रहेगा नहीं तो हम खरीदेंगे क्या? जेबों में रहेगा तभी तो कुछ खरीदेंगे। तो जब शरीर में रहेगा तभी तो बल बनेगा, तभी तो दूध निकलेगा, नहीं तो खिलाओ नहीं और दूध निकालो तो कैसे होगा। लेकिन यहाँ हम सब बाइली लोग भी देखते हैं। देखिए एक उधर बैठी हुई है पड़ोस वाली, थोड़ा सा घुमा दीजिए, उनके सामने में दूहे हैं दूध। हाँ इधर कर दीजिए, मतलब चोरी छुपे नहीं, सड़क पे ही दूध निकालते हैं, कैसे पानी मिला देंगे, और कैमरा के सामने ही दूध नापते हैं। और दोस्तों देखिए अतवरिया का दूध निकाल लिए हैं। अब चलते हैं हम लोग तालाब घर में। और अर्चना की मम्मी चली गई डिब्बा उब्बा लेकर के। आ, और देखिए दोस्तों इधर हमारा तालाब घर में छोटी खेल रही है। देखिए इधर अर्चना खिला रही है उसको। सो गई थी दोस्तों, तो हम लोग दूध निकाल रहे थे, जब भी जगी है तो रोने लगी, तो अर्चना आ गई इधर इसको खिलाने के लिए। तो दूध नाप दीजिए। और देखिए दोस्तों हमारा डिब्बा इधर सब रेडी है। हाँ क्या है हूँ का फूट गई फुलाना ना नहीं। और ये देखिए गुब्बारा ली है, लौकी के जैसा है। अर्चना हेलो खेलो। हाँ और इधर कर लीजिए पास में। और दोस्तों देखिए हमारा दूध इधर नापा जा रहा है, नाप दीजिए। और बाबू पढ़ने चला गया है दोस्तों, और अर्चना इधर है, ये नहीं जाती है, रोने लगती है, जाती है और आधा समय होता है जब ये रोने लगती है स्कूल में, तो मास्टर साहब लोग बोलते हैं कि पहुंचा के आओ, घर लेके आ जाता है बाबू पहुंचाने। तो दोस्तों हमारा पूरा दूध इधर नापा हुआ हो जाएगा, उसके बाद हम चलेंगे बाज़ार। और दोस्तों आज दो तीन दिन से मतलब सवेरे में हम लोग खाना नहीं बना पा रहे हैं, मतलब कोई वजह है, इसीलिए आप लोगों को बताएंगे। तो अभी ये अभी बनाएंगी खाना, जब हम बाज़ार चले जाएंगे तो उधर से आएंगे तो फिर खाना वाना खा करके और घर में इसमें जो काम बाकी है उसको करेंगे। हाँ अर्चना बासी रोटी खा रही थी बैठ करके वहाँ, तो कह रही है कि हम खा भइल बानी। <laughs> और साढ़े पाँच लीटर दूध टोटल हमारा जाता है दोस्तों। बड़े वाले में ढाई लीटर है, इसमें आधा लीटर है, और इसमें डेढ़ लीटर छः पौआ, और इसमें एक लीटर। अर्चना और देखिए उधर तसली में हम लोग टांगे हैं दोस्तों, कल वाला जो है दूध रात वाला, तो वो अगर घटता है तो इसमें मिलाते हैं दोस्तों। मतलब रात में का दूध हम लोग खाते हैं। अब तीन चार जन हैं तो आंट करके गरम करके और खाते पीते हैं। जो बचता है कितना है इसमें, इसमें छः पौवा, इसमें चार कर दीजिए, पलट करके नाप दीजिए। और खाते हैं, और जो थोड़ा सा बच जाता है उसको एक डेढ़ लीटर उधर रख देते हैं। अगर इसमें घटता है तो डालना पड़ता है, नहीं तो हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। आज तो डालना नहीं पड़ेगा क्योंकि कल से भी ज़्यादा आज दूध दी है हमारी गाय। तो दोस्तों इतना ज़्यादा दूध कैसे बढ़ गया, इस दूध का राज क्या है आप लोग को ज़रूर बताएंगे। इतना बहुत ज़्यादा दूध बढ़ गया हमारे गाय का, तो इसका भी कुछ राज है। जैसे हर चीज़ का कोई राज होता है उसी तरह से है दोस्तों। बहुत से मतलब ये भी हमको किसी ने बताए हैं, ऐसा नहीं है कि हम पैदाइशी जानते हैं, नहीं तो हमको भी कोई डेयरी फार्म वाले बताए हैं। और उनके पास दूधों का बहुत मतलब इतना कि हम जाते थे तो उनसे बहुत मतलब परिचय है, तो पूछते थे पूछते थे, एक दिन उन्होंने बताया। हम भी किसी से जाने हैं, ऐसा बात नहीं है कि हम जा अपने आप जाने हैं। और ट्राई किए हैं दोस्तों कुछ दिनों तक तो दूध बढ़ने लगा। इस गाय के पास तीन लीटर मतलब छः लीटर दूध था जब खरीद के लाए थे तो, और देखिए आज कितना है। हाँ तो दोस्तों अब हमारा दूध नापा हुआ हो गया है, अब हम चलेंगे बाजार। झोला में रखिए, झोला में रखिए, ऐ सीधा करिए, डिब्बा नीचे गिर गया इसमें का इधर वाला, हाँ किनारे में रखिए ना। और दोस्तों अब हम चलेंगे बाजार दूध लेकर के, और आप लोग बना लीजिए खाना जो बनाना है। अर्चना आओ मोबाइल ले लो। और दोस्तों देखिए हम दूध दे करके आ गए थे उसी समय। और देखिए इधर बांस फाड़ करके और इतना इसको सेर दिए हैं क्योंकि उधर रेलिंग लगाना है तालाब घर में, तो और अतवरिया को इधर खिला रहे हैं हम लोग। तो अभी चलते हैं दोस्तों तालाब घर में, पहले रेलिंग लगाते हैं। और देखिए इसको सेर दिए हैं बांस को फाड़ करके। चलो अर्चना चलिए जी, कांटी ले चलिए, चलिए आ जाइए। ए नहीं दाबो जी। तो अभी इसको बना लेते हैं, उसके बाद थोड़ा आप लोगों को दिखाएंगे।
देखिए दोस्तों, छोटी इधर खेल रही है और इधर मेरे पापा बना रहे हैं।
ये। और दोस्तों देखिए इधर हम लोग रेलिंग लगा रहे हैं कि बच्चा लोग गिरेगा नहीं।
बिना खइले मार जमीन में खाए।
हम्म ऐसे एक और नीचे लगा देंगे तो इधर से गिरने का डर खत्म हो जाएगा दोस्तों। हाँ उधर दिखाओ छोटी को, क्या है? हाँ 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 हाँ, बहुत खुश है।
मैं
आवा दीदी आइए आइए।
ना हम कैमरा धइले बानी।
और दोस्तों देखिए इधर हम लोग अपना रेलिंग बना लिए हैं, मतलब बाती बांस वाला कम पड़ गया। देखिए इधर बनाए हैं, अभी इधर वहाँ तक बनाया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं पूरा वहाँ से लेकर के और यहाँ तक। ये देखिए आगे का भी बना दिए और इधर आगे का भी बना दिए हैं, और इस साइड का एक बाती है तो इधर का पूरा बच गया। देखिए चारों तरफ से रेलिंग हो गया। और पवन जी इधर बैठ के मोबाइल चला रहे हैं। और देखिए दोस्तों आगे से कैसे दिख रहा है, देखिए उधर का भी और इधर का भी रेलिंग हम लोग तैयार कर दिया जाओ बाबू। तो अब गिरने का डर कम हो गया, बच्चा लोग इधर से गिर नहीं सकते हैं। देखिए तो अब खेलेंगे इधर भी तो डर नहीं है। तो दोस्तों ये video हम लोग यहीं तक रखते हैं, और आप लोग video को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और कमेंट एक प्यारा सा कर दीजिएगा कि हमारा रेलिंग बना है तो कैसा लग रहा है, और इसको बढ़िया से रंग देंगे, ठीक ठाक कर देंगे तो कैसा लगेगा दोस्तों। तो सभी लोग बाय करिए। बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, जय जवान जय किसान।